नमस्कार, न्यूज़ लाइन में आप सबों का स्वागत है। इस वक्त की तमाम बड़ी खबरों के साथ मैं हूं राम। आज की सबसे बड़ी खबर कि झारखंड में ओल्ड पेंशन स्कीम लागू हो गई है और इसी को लेकर N M O P S Madhupur शाखा के तमाम लोगों ने मुख्यमंत्री को बधाई दी है और इसको लेकर के आज एक आभार रैली निकाला गया है। सबसे पहले इस रैली की शुरुआत Madhupur के व्यवहार न्यायालय के समक्ष भीमराव अंबेडकर की प्रतिमा पर माल्यार्पण के साथ शहर के विभिन्न इलाकों में घूम घूम कर किया गया।
शनिवार शाम पाँच बजे N M O P S Madhupur Deoghar के बैनर तले पेंशन आभार रैली धूमधाम, रंग अबीर गुलाल और एक दूसरे को मिठाई खिलाकर निकाली गई, जिसकी शुरुआत Madhupur न्यायालय के मुख्य द्वार पर स्थित संविधान निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की प्रतिमा पर माल्यार्पण के साथ किया गया, जिसमें राज्य के विभिन्न विभागों के सरकारी कर्मचारी, शिक्षक, पंचायत सचिव, स्वास्थ्य विभाग, पेयजल स्वच्छता विभाग, पुलिस मेंस आदि जैसे विभागों के सैकड़ों कर्मचारियों ने हिस्सा लिया। पुरानी पेंशन बहाली की मांग सरकारी कर्मचारी वर्षों से करते आ रहे थे, जिसे हेमंत सोरेन की सरकार ने अपने चुनावी घोषणा पत्र में भी शामिल किया और उसी घोषणा पत्र के वादे को पूरा करते हुए पंद्रह जुलाई दो हज़ार बाईस को हेमंत सोरेन की झारखंड कैबिनेट ने पुरानी पेंशन योजना को बहाल करने की अनुमति प्रदान की। इसके लिए सभी विभागों के कर्मचारी रैली में शामिल होकर झारखंड सरकार का आभार प्रकट किए। रैली गांधी चौक Madhupur तक आई, जहां पर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की प्रतिमा को माल्यार्पण करने के बाद रैली एक सभा में तब्दील हो गई, जिनमें एन पी एस के जिला कोषाध्यक्ष मोहम्मद दाऊद आलम, पंचायत सचिव के जिला अध्यक्ष नूनू रामदास, प्रखंड संयोजक मोहम्मद तौफीक आलम, जिला समन्वयक रंजन चौधरी, सह संयोजक सोहन दास, सुबल दास, मुरलीधर मंडल, नवीन कुमार उपाध्याय, गौतम राय, महादेव दास, कृष्ण प्रकाश, उमेश दास, गणेश कुमार आदि सैकड़ों कर्मचारी शामिल हुए।
और शहर के अग्रसेन भवन में मारवाड़ी महिला समिति के द्वारा सावन मेला का आयोजन किया गया। वहीं इस मेला का उद्घाटन महिला थाना प्रभारी रेणु कुमारी ने की।
महिला सशक्तिकरण को लेकर मारवाड़ी महिला समिति द्वारा सावन मेला का आयोजन किया गया। मेला का उद्घाटन महिला थाना प्रभारी रेणु कुमारी ने फीता काटकर किया। मेला में महिलाओं द्वारा निर्मित वस्त्र, खिलौने, हस्तशिल्पी व आकर्षक राखी की दुकानें लगाई गई थी। मेला का उद्देश्य मनोरंजन के साथ साथ महिलाओं के हस्तशिल्पी व कुटीर उद्योग को प्रोत्साहित करना है।
बढ़ते हैं ब्रेक पर। ब्रेक के बाद आपको दिखाएंगे कि I C S E का रिजल्ट आ चुका है और Madhupur में दो स्कूल हैं आई सी एस ई के, कॉर्मेल और मधुस्थली। दोनों के छात्रों ने क्या कुछ परिणाम हासिल किया, देखेंगे break।
Madhusthali institute of paramedical sciences Madhupur के सलैया में अवस्थित है, जिसमें D M L T, dot, D x-ray तथा ई डी की पढ़ाई द्वारा सरकारी और गैर सरकारी नौकरी आसानी से प्राप्त की जा सकती है। नामांकन जारी है।
ब्रेक के बाद आप सबों का स्वागत है। बढ़ते हैं आई सी एस ई के रिजल्ट की खबरों पर। सबसे पहले बात करेंगे मधुस्थली विद्यापीठ की। मधुस्थली विद्यापीठ में नील दत्ता ने संतानवे दशमलव दो प्रतिशत अंक लाकर विद्यालय में टॉप किया है। वहीं पूरी तरह से कहें कि मधुस्थली का परिणाम शत प्रतिशत रहा।
मधुस्थली विद्यापीठ ने I C S E दो हज़ार बाईस में शत प्रतिशत परिणाम हासिल किया। नील दत्ता ने सत्तानवे पॉइंट दो परसेंट अंक प्राप्त किए और I C S E में स्कूल टॉप किया। इसके बाद रोनित कुमार बानवे पॉइंट चार परसेंट अंक के साथ दूसरे स्थान पर और शुभम मंडल बानवे पॉइंट दो परसेंट अंक के साथ तीसरे स्थान पर रहे। कुलदीप सोनी नब्बे पॉइंट आठ परसेंट, कन्हैया बैद और रितेश रंजन ने नब्बे परसेंट अंक प्राप्त किए। स्कूल ने इस वर्ष I C S E के लिए पचास छात्रों को प्रस्तुत किया, जिसमें सभी उत्तीर्ण हुए, जिनमें से अड़तालीस छात्रों ने तिरसठ परसेंट से ऊपर और दो छात्र बावन परसेंट और छप्पन परसेंट द्वितीय श्रेणी के समकक्ष अंक प्राप्त किए। इस उपलब्धि के लिए स्कूल प्रबंधन और शिक्षकों ने सराहना और बधाई दी। प्राचार्य वितान विश्वास ने व्यक्त किया, महामारी की गड़बड़ी और परीक्षा को दो भागों में लिखने के तनाव के बावजूद न केवल हमारे स्कूल बल्कि सभी स्कूल के बच्चों ने सराहनीय कार्य किया, जिसके लिए शिक्षक और माता-पिता दोनों को बधाई दी, क्योंकि उनके निरंतर मार्गदर्शन और समर्थन के बिना यह हासिल नहीं हो सकता था।
वहीं कार्मेल स्कूल में भी I C S E दो हज़ार बाईस का परीक्षा परिणाम शत प्रतिशत रहा। कुल दो सौ पंद्रह छात्र छात्रा परीक्षा में सम्मिलित हुए, जिसमें साहिल अक्रम ने अंठानवे दशमलव आठ प्रतिशत अंक लाकर विद्यालय में टॉप किया है।
आई सी एस ई बोर्ड दो हज़ार इक्कीस बाईस में कार्मेल स्कूल Madhupur से कुल दो सौ पंद्रह छात्र सम्मिलित हुए तथा शत प्रतिशत सभी उत्तीर्ण घोषित हुए। साहिल अकरम ने सर्वाधिक अट्ठानवे पॉइंट आठ परसेंट अंक लाकर विद्यालय टॉपर हुए। वहीं सोनल भारती ने अट्ठानवे पॉइंट चार अंक लाकर द्वितीय स्थान पर रहीं। वहीं अंशिका सत्तानवे पॉइंट आठ, फरजान सत्तानवे पॉइंट दो, तथागत मनस्वी सत्तानवे पॉइंट दो, नौशीन अनवर सत्तानवे पॉइंट दो, मोहम्मद मरूफ छियानवे पॉइंट आठ, वरुण डालमिया छियानवे परसेंट, संस्कृति रक्षीराम का पचानवे पॉइंट छह परसेंट, अर्पिता जायसवाल पचानवे पॉइंट छह परसेंट लाकर टॉप टेन में रही। वहीं शत प्रतिशत परीक्षा परिणाम के प्रति विद्यालय प्राचार्य सिस्टर पुष्पा ने छात्रों की लगन, निष्ठा तथा निरंतर प्रयास का परिणाम बताया। शिक्षकों द्वारा कठिन परिश्रम करते हुए दो सौ पंद्रह में सभी के सभी साठ प्रतिशत से अधिक अंकों से उत्तीर्ण हुए। विद्यालय प्रबंधन ने छात्रों के स्वर्णिम भविष्य की कामना की।
और Madhupur के लिए एक गौरवपूर्ण खबर है। जी हाँ, Madhupur में अब जहां जे पी एस सी की परीक्षा शुरू होने लगी है, वहीं अब मेडिकल जैसे परीक्षार्थियों के लिए नीट परीक्षा का भी आयोजन Madhupur में किया गया है, जिसमें दो सेंटर बनाए गए, एक मदर्स इंटरनेशनल एकेडमी और दूसरा केंद्रीय विद्यालय। लेकिन वहीं Madhupur के हृदयस्थली में स्थित मदर्स इंटरनेशनल में सबसे अधिक परीक्षार्थियों की लगभग छह सौ अड़तालीस परीक्षार्थियों की परीक्षा ली गई, जिसमें बत्तीस परीक्षार्थी अनुपस्थित रहे और पूरी तरह से नीट की परीक्षा आयोजन होने के कारण पूरा शहर एकदम जाम की स्थिति में हो गया था और पूरा कुंडू बंगला इलाका पूरा जो ट्रैफिक था वो जाम हो गया था। और परीक्षा के आयोजन को लेकर के विद्यालय प्रबंधन समिति ने काफ़ी खुशी जाहिर की। उन्होंने कहा कि ये हमारे विद्यालय के लिए गौरव की बात है।
शहर के कुंडू बंगला स्थित मदर्स इंटरनेशनल एकेडमी में रविवार को नीट परीक्षा का आयोजन किया गया। इस परीक्षा केंद्र में छह सौ अड़तालीस छात्र छात्राओं की परीक्षा आयोजित हुई, जिसमें बत्तीस परीक्षार्थी अनुपस्थित रहे, जिसमें देश के विभिन्न राज्यों से परीक्षार्थी परीक्षा देने पहुंचे। परीक्षा का सफल संचालन नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा परीक्षा लिया जा रहा है। केंद्राधीक्षक मनोज कुमार कलबलिया ने कहा कि परीक्षा शांतिपूर्ण व कदाचार मुक्त वातावरण में कोविड नाइन्टीन का पालन करते हुए परीक्षा ली जा रही है। कुल सत्ताईस कमरों में सी सी टी वी के देखरेख में परीक्षा आयोजित हुई। दिव्यांग परीक्षार्थियों के लिए एन टी ए के दिशा निर्देश के अनुसार परीक्षा ली जा रही है। झारखंड के Madhupur जैसे छोटे शहर में नीट जैसे प्रतिष्ठित परीक्षा का आयोजन हमारे लिए गौरव की बात है। हमें आशा है इस परीक्षा के आयोजन के दूरगामी परिणाम होंगे। इस प्रकार की परीक्षा आयोजित होने से विद्यालय की ख्याति बढ़ती है। वहीं परीक्षा केंद्र के बाहर हजारों की संख्या में परीक्षार्थी व उनके अभिभावक खड़े थे। परीक्षा को लेकर कुंडू बंगला मुख्य मार्ग का आवागमन लगभग दो घंटे तक बाधित रहा। सुरक्षा व्यवस्था को लेकर पुलिस के जवान मौजूद थे। परीक्षा केंद्र के गेट के बाहर शिक्षकों के द्वारा परीक्षार्थियों के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया गया। साथ ही कोविड प्रोटोकॉल के तहत परीक्षार्थियों को हैंड सैनिटाइजर व मास्क भी उपलब्ध कराई गई। परीक्षार्थियों को ग्यारह बजे से विद्यालय प्रांगण में प्रवेश कराया जा रहा था। बारी बारी से छात्रों को बायोमेट्रिक कराया गया और निर्धारित समय पर परीक्षा कक्ष में जाने की अनुमति दी गई।
हमारे स्कूल मदर्स इंटरनेशनल एकेडमी में नीट दो हज़ार बाईस का सेंटर पड़ा है, जिसमें छह सौ अड़तालीस बच्चे परीक्षा दे रहे हैं। ये बहुत ही गौरव की बात है पूरे शहर के लिए कि पहली बार आज सेंटर Madhupur में पड़ा है। आज तक बच्चे बहुत दूर रांची, आसनसोल, कलकत्ता जाके एग्ज़ाम देते थे। इससे बहुत ही हम लोग के जो आदिवासी गरीब बच्चे हैं उनको इससे बहुत फ़ायदा होगा कि घर में एग्ज़ाम पड़ गया, आने जाने का झमेला, परेशानी, वो लोग बहुत डरते भी हैं बाहर जाने में इतनी दूर दूर। तो ये बहुत ही अच्छी बात है और आगे के लिए बच्चे और उत्साहित होंगे हमारे क्षेत्र के बच्चे कि वो भी मेडिकल की पढ़ाई करें। ये बहुत ही अच्छा कदम है सरकार का और हम लोग इसकी बहुत सराहना करते हैं।
और अब बात करेंगे श्रावण के सोमवारी की। सावन के सोमवारी के अवसर पर मैं श्रद्धालुओं का तांता शिवालयों में देखा। बाबा के जलार्पण के लिए श्रद्धालु एकदम लगे रहे और बाबा का जलार्पण कर अपनी इच्छित मनोकामनाओं को मांगे।
सावन के पहले सोमवार को Madhupur के विभिन्न शिवालयों में भक्तों का तांता लगा रहा। सुबह से ही भक्तों का बाबा भोलेनाथ पर जलार्पण के लिए कतार दिखाई दी। कोविड उन्नीस के बाद सावन की पहली सोमवारी पर मंदिरों में श्रद्धालुओं की काफी भीड़ देखी गई। इस अवसर पर सभी ने बाबा की षोडशोपचार पूजा अर्चना की। श्रद्धालुओं ने कहा कि बाबा की पूजा करने से मन में शांति मिलती है व बाबा हर प्रकार के दुख शोक का नाश करते हैं।
आज सावन की पहली सोमवारी है और सावन की पहली सोमवारी मान लीजिए कि लगभग दो वर्षों के बाद, कोरोना काल के बाद आज पहली बार मंदिरों में एक अजीब सा उत्साह श्रद्धालुओं में देखने को मिल रहा है। सुबह से ही श्रद्धालुओं की काफी भीड़ उमड़ पड़ी है और महिला भक्तगण जो है सुबह से महिलाओं का तांता लगा हुआ है बाबा के जलार्पण के लिए। अभी हम लोग पहुंचे हैं Madhupur के पंचमंदिर स्थित बाबा भोलेनाथ के शिव मंदिर में और इस मंदिर की बहुत प्राचीन इतिहास रही है। यहाँ कई महिलाएं सुबह से जलार्पण की हैं, कुछ हमारे साथ हैं, बात करेंगे क्या मनोकामनाएं कि बाबा का आज जलार्पण किए, क्या मनोकामना मांगे, क्या बाबा से मांगे?
सब अच्छा रहे वही मांगे, सब सुमति दीजिए, अच्छा रखे, यही मांगे।
दो साल बाद पहली बार पूजा किए होंगे मंदिर में सावन की सोमवारी की, तो कैसा लगा आज?
बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगता है आते मंदिर तो थोड़ा शांति मिलता है, अच्छा लगता है।
यहाँ कुछ हमारे साथ भाई भी हैं, बात करेंगे। आप लोग बाबा का जलार्पण किए, कैसा आज लगा बहुत दिनों बाद?
बहुत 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 अच्छा लगा लगा कि आज बाबा साक्षात दर्शन दे रहे हैं। दो साल से हम लोग कोरोना काल से बाबा से मिल नहीं पा रहे थे, लेकिन ये सोमवारी में मिलकर बहुत बहुत अच्छा लगा और बाबा के कृपा से हर मनोकामना लोगों का पूर्ण हो रहा है। और हम लोग यथा चाहते हैं कि हमारे Madhupur नगर, हमारे लोग यहाँ पे सब उन्नति करें, प्रगति करें, स्वस्थ रहे, मस्त रहे। जय बाबा भोलेनाथ।
चलिए, हमारे साथ यहाँ मंदिर के पुजारी हैं। काफी प्राचीन इतिहास है इस मंदिर का। कब से इस मंदिर की स्थापना हुई, कब से बाबा की पूजा हो रही है और इस बार कोरोना के बाद पूजा हो रही है, महिला श्रद्धालुओं की काफी भीड़ है, कैसा लग रहा है, क्या उत्साह है?
मंदिर का तो कुछ समय तो फिक्स नहीं है, मगर लगभग दो सौ बरस पुराना मंदिर ही है। उस मंदिर का ऐतिहासिक मंदिर है और इसी नाम उस मंदिर के नाम से ही पूरे रोड का भी नाम है। और दो साल के बाद ही कोरोना काल के बाद से जो मंदिर का जो आवागमन बहुत ठप हो गया था, कोई भक्त नजर नहीं आते थे। इस बार पहला सोमवार में अच्छा सुबह पाँच बजे से भीड़ शुरू हो गया है। काफ़ी भीड़ अभी था, अब थोड़ा कम हो गया भीड़। इसके बाद बाबा का कृपा से सब बहुत बढ़िया है। हम बाबा से मनाते हैं कि सबका मनोकामना पूर्ण हो और सुख संपन्न से परिवार के साथ में रहे, हंसते खेलते रहे। जय श्री ओम नमः शिवाय।
तो जान रहे हैं जैसा कि दो सौ वर्ष पुराना मंदिर है, प्राचीन मंदिर, और इस मंदिर में श्रद्धालुओं की काफी भीड़ रहती है प्रत्येक सोमवार को, और यूं कहें तो श्रावण में खास करके यहाँ श्रद्धालु आते हैं और पूजा करते हैं बाबा पर।
वहीं मंदिर के बाहर में फलहारी जलेबी के कई भी स्टॉल लगाए गए थे।
जहां व्रती महिलाएं जलेबी खरीदते नजर आईं। अक्सर व्रत त्योहार में महिलाएं इस जलेबी का सेवन करती हैं। यह बिल्कुल पवित्र और शुद्ध होता है।
पंचमंदिर स्थित अभी हम लोग पंचमंदिर बाबा भोले की मंदिर प्रांगण से बाहर निकले हैं और ठीक इस मंदिर के बाहर में जो है आप देख सकते हैं कि यहाँ पर में फलहारी जलेबी का स्टॉल लगाया गया है, दो तीन स्टॉल लगाए गए हैं। और ये जो आज के दिन सोमवारी के दिन जो महिलाएं उपवास रखती हैं, व्रत रखती हैं, उनके लिए ये खास तौर पर तैयार किया जाता है कि व्रत त्योहार में इस तरह की फलहार का वो सेवन कर सकें। और ये बिल्कुल ही फलहारी है। इसमें क्या क्या चीज़ मिलकर बनता है, मैं यहाँ कुछ है बताइए कि क्या क्या इसमें मिलाकर आप लोग बनाते हैं ये जलेबी?
इसमें आलू आलू रहता है, दूध रहता है और सिंघाड़ा का आटा रहता है। ये शुद्ध है, पूरा शुद्ध है।
पूरा शुद्ध है, इसमें क्या, मतलब कि क्या रेट है इसका, कैसे आप लोग देते हैं?
डेढ़ सौ रुपया के जी है।
डेढ़ सौ रुपये।
हाँ जी,
तो यहाँ मतलब कितना का सेल है प्रतिदिन का?
वही हो जाता दो तीन हजार का सेल है।
तीन हजार का।
हाँ जी।
तो साफ तौर पर आप देख सकते हैं कि यहाँ जो फलहार के लिए जलेबी तैयार की जाती है और बिल्कुल ही फलहारी और स्वादिष्ट जलेबी है। यहाँ कुछ और हैं विक्रेता। क्या जलेबी कैसे किलो आप लोग बेच रहे हैं?
एक सौ साठ रुपये बेच रहे हैं सर, एक सौ साठ।
साठ रुपया। उधर डेढ़ सौ, आप एक सौ साठ क्या है?
हाँ, वो भी एक सौ एक सौ साठ ही बेच रहा है, मगर आपको एक बका के बोल दिया वो डेढ़ सौ रुपया। <laughs>
तो यूं कहें कि यहाँ परफेक्ट कंपटीशन अगर देखा जाए तो वही है, पूर्ण प्रतियोगिता, पूर्ण प्रतियोगिता बाजार जो हम लोग अर्थशास्त्र में पढ़ते हैं यहाँ। तो इस प्रकार से यहाँ पर मैं फलहारी जलेबी की सेल है और श्रद्धालु आ रहे हैं, खरीदारी कर रहे हैं। और इस सोमवार में जो महिलाएं व्रत रखती हैं, खास तौर पर मैं इस फलहारी जलेबी का आप देख सकते हैं यहाँ महिलाएं काफी संख्या में हैं जो फलहारी जलेबी खरीदने के लिए हैं। आप लोग ये जलेबी खरीदते हैं, कैसा लगता है खाने में?
हाँ, अच्छा लगता है।
तो हमेशा आप लोग लेते हैं व्रत में?
हमेशा, हाँ।
तो साफ तौर पर मैं ये एक तरह से फलहार के लिए, फलहार में सेवन करने के लिए काफी अच्छा है।
कई शिवालयों में तो भक्तों ने बाबा का रुद्राभिषेक भी किया। वैदिक पंडितों ने कहा कि बाबा का रुद्राभिषेक करने से हर प्रकार के कष्ट बाधा दूर होते हैं और परिवार में सुख शांति व संपन्नता आती है।
श्रावण मास की पहली सोमवारी और मंदिरों में भक्तों का तांता लगा हुआ है, श्रद्धालुओं का तांता लगा हुआ है बाबा के जलार्पण के लिए। विगत दो वर्ष के बाद, कोरोना काल के बाद पहली बार मंदिरों में एक प्रकार से श्रद्धालु नजर आ रहे हैं और सुबह से ही लंबी कतारें हैं बाबा के जलार्पण के लिए। अभी हम लोग हैं अमर कैलाश त्रिपुर धाम बाबा मंदिर में, रानी सती मंदिर है, यहाँ बाबा का भी दरबार सजा हुआ है और सुबह यहाँ खास तौर पर में श्रद्धालु आकर अभिषेक करते हैं, रुद्राभिषेक करते हैं। क्या इसकी महिमा है? हमारे साथ पंडित जी हैं, कुछ बात करेंगे उनसे कि रुद्राभिषेक होता है, कई श्रद्धालु आते हैं कई जगहों से, और इस रुद्राभिषेक की क्या महिमा है पंडित जी? चलिए भैया,
महीने का दिन है। श्रावण में शिव जी का तो बहुत बड़ा महत्व है अभिषेक करने में, इसीलिए यात्री लोग जो है सो श्रावण में बहुत मन लगा करके जो है सो अभिषेक करते हैं और सबका जो है सो मनोकामना पूर्ण करते हैं बाबा।
तो साफ तौर पर में सबों की मनोकामना पूर्ण होती है रुद्राभिषेक करने से। यहाँ कुछ भक्त भी हैं जो रुद्राभिषेक प्रतिवर्ष करते हैं, सोमवारी को करते हैं। आप रुद्राभिषेक हर साल कर रहे हैं?
निश्चित करते हैं, लेकिन दो साल से कोरोना से नहीं कर पाए थे। पिछले मरते भी कोरोना में छूट गया। इस साल बोले कि नहीं, एकदम सबसे पहला सोमवारी में बाबा का अभिषेक निश्चित रूप से करेंगे ही। अभी सब परिवार आ रहे हैं बाबा के दरबार में अभिषेक करने के लिए।
रुद्राभिषेक करते हैं तो क्या लगता है, मन को शांति मिलती है, परिवार की खुशी?
बहुत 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 शांति मिलती है, परिवार में वृद्धि मिलता है, सुख संपन्न मिलता है, रोग रोग आदि सभी सारे नष्ट हो जाते हैं।
या कुछ और भी भक्त हैं उनसे भी बात करेंगे। आप बाबा की पूजा करते हैं प्रतिवर्ष, रुद्राभिषेक करते हैं, क्या संपन्नता?
एक अभिलाषा है, आस्था है महादेव पर, वो आस्था के प्रतीक के रूप में हम लोग पूजा करते हैं। महादेव सर्वोपरि है, उनके दरबार में आके अपना दुख सुख सुनाते हैं। वही रूप है रुद्राभिषेक का, जिसका पूजा करते हैं हम लोग।
साफ तौर पर अपनी अभिलाषाओं को पूर्ण करने के लिए, अपनी कष्ट को हरने के लिए बाबा के सामने हाजिरी लगाते हैं और बाबा की पूजा अर्चना करते हैं। सहयोगी आकाश कुमार के साथ रामचंद्र झा, कशिश न्यूज, Madhupur.
शहर के साथ साथ ग्रामीण अंचलों में भी श्रद्धालुओं में बाबा के जलार्पण के लिए काफ़ी भीड़ देखी गई। वहीं कौरव प्रखंड के सालतर गांव के बाबा दुबे मंदिर में भी सुबह से ही भक्तों का रैला देखने को मिला।
सोमवार को अनुमंडल के करौ प्रखंड स्थित सालतर गांव में बाबा दुबे मंदिर गर्भगृह में स्थापित दुखहरण बाबा दुबे की पूजा अर्चना भक्ति भाव और धूमधाम के साथ संपन्न हुई। इस अवसर पर एक भव्य मेला का भी आयोजन किया गया, जिसमें Madhupur, सारठ, जामताड़ा, पालोजोरी, मार्गोमुंडा पंचायतों के अलावे आसपास गांव में हजारों की संख्या में आए श्रद्धालुओं ने बाबा दुबे मंदिर में मत्था टेका और अपनी मनोकामनाएं की याचना की।
खबरों का सिलसिला यहीं पर समाप्त होता है। दीजिए इजाज़त, नमस्कार।